सबों को नमस्कार। आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत किस स्थिति में अपीलवाद दायर कर सकते हैं और किस स्थिति में शिकायतवाद दायर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल कर भी क्लिक कर दें, जिससे हर तरह का नोटिफिकेशन आप लोगों को शीघ्र मिलता रहे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि किसी कार्यालय में आपने आवेदन दिया है और उस आवेदन पर अगर सो समय सूचना नहीं दी गई हो या झूठी सूचना दी गई हो या आपने जो सूचना मांगी उसे दबाकर किसी अन्य से संबंधित सूचना दी गई हो तो इस स्थिति में क्या कर सकते हैं। सर्वप्रथम मैं बताना चाहता हूँ कि यदि आपको 30 दिनों के अंदर कोई सूचना नहीं दी गई हो तो आप प्रथम अपील अवश्य कर दें तथा यदि आपको सूचना दी गई हो लेकिन वह अधूरी हो तो भी आप अपील दायर कर सकते हैं। लेकिन यदि सूचना आपको जो दी गई है वो आपके द्वारा मांगी गई सूचना ना हो और वह झूठी सूचना हो, भ्रमित करने वाली हो या गुमराह करने के ख्याल से दिया गया हो तो आप इसकी शिकायत अवश्य करें धारा अठारह एक के तहत। तो कहने का मतलब है कि आपको अगर सूचना कोई नहीं दी गई हो तो आप अपील में जाएं। अगर आपको सूचना दी गई हो लेकिन वांछित सूचना ना दी गई हो, आपको भ्रमित करने के लिए सूचना दी गई हो, भ्रष्टाचार को दबाने के लिए गलत सूचना दी गई हो, तो ऐसे स्थिति में आप सीधा सूचना आयोग में धारा अठारह एक के तहत शिकायतवाद अवश्य दायर करें। तो आप लोग शायद समझ रहे हो किस स्थिति में आप अपील करें और किस स्थिति में शिकायतवाद दायर करें, क्योंकि झूठी सूचना जो दी गई है उसमें पीआईओ पर आर्थिक दंड भी लग सकता है और विभागीय कार्रवाई भी आप करवा सकते हैं शिकायतवाद दायर करके। इसलिए आप अपनी स्थिति को ठीक से समझ लें कि शिकायतवाद कब दायर करना है और अपीलवाद कब दायर करना है। दोनों चीज़ एक साथ नहीं किया जा सकता। आप अपील करते हैं तो अपील में आपको सूचना देने का प्रयास किया जाएगा, दिलाने का प्रयास किया जाएगा सूचना आयोग से, लेकिन जो सूचना दी गई हो वह झूठी हो तो ऐसी स्थिति में आप शिकायतवाद अवश्य दायर करें, जिससे उन पर डायरेक्ट धारा बीस एक के तहत आर्थिक दंड भी लगाया जा सकता है तथा धारा बीस दो के तहत उस पर विभागीय कार्रवाई की अनुशंसा भी की जा सकती है। साथ ही अगर गलत सूचना देने के कारण या ससमय सूचना नहीं देने के कारण अगर आवेदक को कोई आर्थिक क्षति पहुंचता है तो उसे धारा उन्नीस आठ बी के तहत क्षतिपूर्ति की भी मांग की जा सकती है, जिसे आयोग के द्वारा ही पीआईओ से आपको क्षतिपूर्ति भी दिलाया जा सकता है। इसलिए प्रत्येक स्थिति का हम लोगों को ठीक से ज्ञान रखना चाहिए और किस स्थिति में क्या करना चाहिए इसका भी ख्याल रखना चाहिए। आप लोग शायद आप लोग ठीक से समझ गए होंगे कि किस स्थिति में शिकायत वाद दायर करें और किस स्थिति में अपील वाद दायर करें। आप लोग इसका लाभ अवश्य लें और RTI का प्रयोग हर कोई अवश्य करें तथा अपने अपने क्षेत्र में सभी को इसकी जानकारी रहे, जिससे भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आवे। जय हिंद।